हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मेरा नाम है तिलक। यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, और आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। और मेरे पढ़ाने के बाद, लेक्चर्स अपलोड करने के बाद आपके कोई डाउट्स है तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आइए हम लोग GATE 2004 का मैकेनिकल ब्रांच का टू मार्क्स का क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। काफ़ी आसान क्वेश्चन है। For which value of x will the given matrix will become singular. X की कौन सी वैल्यू के लिए जो हमारा मैट्रिक्स है वो सिंगुलर बनेगा। तो सिंगुलर की जो कंडीशंस होती है वो क्या होती है, determinant should be zero. Determinants क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो हम इस, इस वाले मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट्स कैलकुलेट कर लेंगे। तो देखिए डिटरमिनेंट्स कैलकुलेट करने के लिए हमें पता है कैसे कैलकुलेट किया जाता है। देखिए इस वाले मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट सबसे पहले फर्स्ट वैल्यू लेंगे हम लोग एट, ओके। फिर हम लोग एट जिस पोजीशंस में है, एट इस पोजीशंस में, तो वहाँ का कॉलम वहाँ की रो को भूल जाएंगे। तो हमारे पास क्या हुआ, गिवन मैट्रिक्स क्या है, जीरो टू सिक्स जीरो। तो हम लोग यहाँ ड्रॉ कर लेंगे जीरो टू सिक्स जीरो, ओके। अब यहाँ पे मैं कलर चेंज कर देता हूँ। फिर हम लोग क्या लेंगे यहाँ पे, उसके बाद हम लोग सेकंड में लेंगे एक्स को, तो ये माइनस, देखिए पहली वैल्यू पॉजिटिव लेते हैं हम लोग तो दूसरी वैल्यू नेगेटिव, ये पॉजिटिव फिर नेगेटिव, तो माइनस एक्स। अब क्या होगा, एक्स जिस पोजीशंस में है इस पोजीशंस में है, तो यहाँ का कॉलम यहाँ का रो वो हम लोग एलिमिनेट कर देंगे, तो क्या बचेगा हमारे पास, फोर ट्वेल्व टू जीरो। तो हमारे पास बचा फोर ट्वेल्व और टू जीरो। अब लास्ट हमारे पास बचा जीरो, तो मैं यहाँ पे इरेज करके अब बचा हमारे पास जीरो, तो यहाँ पे देखिए प्लस जीरो, देखिए प्लस माइनस और अगेन प्लस, तो ये हो जाएगा जीरो। अब देखो जीरो जिस पोजीशंस में है, जीरो किस पोजीशंस में है, तो देखिए यहाँ पे है, ये पूरा कॉलम और ये पूरी रो को मैं एलिमिनेट कर देता हूँ। मेरे पास क्या बच रहा है देखिए क्लियरली आप लोग देख सकते हैं, कलर चेंज करके फोर जीरो ट्वेल्व और सिक्स, ये वैल्यू मेरे पास बची। अब इसको मैं फाइनली सॉल्व कर लूँगा। तो सॉल्व करने का तरीका आप सभी को पता होगा। सबसे पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं, फिर माइनस करके इन दोनों का मल्टीप्लाई, इन दोनों का मल्टीप्लाई, फिर माइनस इन दोनों का, इन दोनों का मल्टीप्लाई, फिर इन दोनों का माइनस। तो हम लोग सिंपली इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो प्लस एट ये कर जाएगा जीरो, और इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, Twelve minus x simply zero, ये कितना हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर। ओके, पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई फिर इन दोनों का, plus zero, six into four twenty four minus zero. Okay, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, तो ये पूरा ज़ीरो बन जाएगा। अब इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, इसको लिख सकता हूँ मैं eight into twelve, eight into minus twelve आ जाएगा। फिर ये क्या हो जाएगा, माइनस एक्स और माइनस ट्वेंटी फोर, ये दोनों क्या हो जाएंगे, प्लस मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो plus twenty four x equal to zero, क्योंकि जो डिटरमिनेंट्स होता है सिंगुलर मैट्रिक्स का वो जीरो होना चाहिए। ये जीरो हो जाएगा तो हम यहाँ से वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो ट्वेंटी फोर एक्स इंटू इन दोनों को मैं राइट हैंड साइड ट्रांसफ़र करूँगा तो एट इंटू ट्वेल्व। ओके, फिर मैं इसको कट करूँगा, देखिए ट्वेल्व ये जाएगा तो टू टाइम्स, फिर टू से ये एट जाएगा तो कितना हो जाएगा हमारा फोर टाइम्स। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर। तो एक्स की कौन सी वैल्यू के लिए हमारा मैट्रिक्स जो है सिंगुलर होगा, वो होगा एक्स की फोर वैल्यू के लिए। यदि यहाँ पे फोर हो जाएगा तो पूरा का पूरा डिटरमिनेंट जीरो हो जाएगा और वही होती है सिंगुलर की कंडीशंस। तो ये याद रखेंगे सिंगुलर मैट्रिक्स की कंडीशंस क्या होती है, डिटरमिनेंट शुड बी जीरो। तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है, आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। फिर भी यदि आपको कोई डाउट्स हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।